हेलो दोस्तों, मेरा नाम है सचिन और स्वागत है आपका mystudydost YouTube channel पर। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे टॉप 200 गोल्डन सीरीज़ का पार्ट 34। अब तक हमने डिस्कस कर लिए थे रूल नंबर 1 से लेके 180 तक। आज की वीडियो में डिस्कस करेंगे रूल नंबर 181 से। तो चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। ये कुछ क्वेश्चन है, तो आप इनको सबसे पहले लगाइए। इन सभी के आंसर आप अपनी नोटबुक में लिख लीजिए। वीडियो के लास्ट में मैं इन सभी के आंसर आपको बता दूंगा। तो पहले आप ट्राई करिए सभी क्वेश्चंस को, वीडियो पॉज कर लीजिए, आराम से सभी क्वेश्चन आप एक बार देखिए और ट्राई करिए। तो चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं रूल नंबर 181 से। ये कॉन्सेप्ट तो आपको पता होगा, बिटवीन हम यूज़ करते हैं दो के लिए। ये कॉन्सेप्ट काफ़ी पुराना है, ये वाला कॉन्सेप्ट अब एग्जाम में बहुत ही कम चांस है पूछा जाए, बट ये वाला जो कॉन्सेप्ट है जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ, मोस्ट नहीं मोस्ट इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है आने वाले एग्जाम्स के लिए, तो आप इसको ध्यान से समझिएगा। देखिए, अमंग और अमिड, क्या अमंग और अमिड, इसके बाद जो ऑब्जेक्ट आए वो कैसा हो, प्लूरल हो, और यदि उसका फर्स्ट लेटर कैसा हो, कॉन्सोनेंट हो, कैसा हो, कॉन्सोनेंट हो, तो हम क्या यूज़ करेंगे, अमंग और एमिड। आप हमेशा याद रखना, अगर ऑब्जेक्ट कैसा हो, प्लूरल हो, और फर्स्ट लेटर कैसा हो, कॉन्सोनेंट हो, तो हम क्या यूज़ करेंगे, अमंग और अमिड। और यदि ऑब्जेक्ट आपका प्लूरल हो बट जो फर्स्ट लेटर है वो आपका वॉवेल हो, तो हम क्या यूज़ करेंगे, अमंगस्ट और अमिडिस्ट। हम क्या यूज़ करेंगे, अमंगस्ट और अमिडिस्ट। आप इसको ध्यान से देखिएगा, अगर ऑब्जेक्ट प्लूरल है, फर्स्ट लेटर कॉन्सोनेंट है, तो अमंग और अमिड, और फर्स्ट लेटर यदि वॉवेल है तो हम यूज़ करेंगे अमंगस्ट और अमिडिस्ट। आइए एग्जाम्पल से मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। He distributed the mangoes among us. अब देखिए यहाँ ऑब्जेक्ट कैसा है, प्लूरल है, तो आप इसको देखिएगा, ऑब्जेक्ट कैसा है, प्लूरल है, और फर्स्ट लेटर क्या है, वॉवेल है, यू क्या है, वॉवेल है, तो हम अमंग का नहीं अमंगस्ट का यूज़ करेंगे। तो I hope आप इस कॉन्सेप्ट को समझ गए होंगे। यदि आपका ऑब्जेक्ट कैसा हो, प्लूरल हो, और हमें सेलेक्ट करना हो अमंग अमंगस्ट में से या अमिड अमिडिस्ट में से, तो हम इजीली कर लेंगे। यदि कॉन्सोनेंट आए तो हम यूज़ करेंगे अमंग अमिड, और यदि वॉवेल आए तो हम यूज़ करेंगे अमंगस्ट अमिडिस्ट। तो I hope आप इस छोटे से कॉन्सेप्ट को अच्छे से समझ गए होंगे, ये मैं आशा करता हूँ।
डिस्कस करें आगे कॉन्सेप्ट। देखिए 182 अमंग और अमंगस्ट, इसके बाद हम यूज़ करेंगे दा, उसके बाद हम यूज़ करेंगे नाउन कैसा, प्लूरल। तो आप इसको ध्यान से समझिएगा, नाउन प्लूरल होना चाहिए, उससे पहले दा आना चाहिए। तो हम अमिड और अमिडिस्ट का यूज़ नहीं करेंगे, अमंग और अमंगस्ट का यूज़ करेंगे। एग्जाम्पल आपके सामने है ताकि आपको आसानी हो समझने में। I distributed the mangoes among amongst the students. अब देखिए यह हमने यूज़ किया है दा, उसके बाद हमने यूज़ किया है नाउन कैसा, प्लूरल, तो हम उससे पहले क्या यूज़ करेंगे, अमंग या अमंगस्ट। आपकी मर्जी है, आप अमंग यूज़ कर लीजिए या अमंगस्ट यूज़ कर लिए। ऑप्शन में केवल केवल आपका एक ही ऑप्शन वहाँ होगा इन दोनों में से, तो आपको वह सेलेक्ट करना है। तो I hope आप इन दोनों कॉन्सेप्ट को आसानी से समझ गए होंगे कब हमें अमंग और कब हमें अमंगस्ट का यूज़ करना है। डिस्कस करें आगे। 183 देखिए सक्सीड, इसका मतलब क्या होता है, सफल होना हो तो हम यूज़ करेंगे प्रपोजिशन इन। तो आप हमेशा याद रखना, अगर सेंटेंस में सक्सीड का मतलब क्या हो, सफल होने से हो, तो हम यूज़ करेंगे प्रपोजिशन इन। और यदि सेंटेंस में सक्सीड का मतलब हो बाद में, तो हम कोई भी प्रपोजिशन यूज़ नहीं करेंगे। मोस्ट इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है आने वाले एग्जाम्स के लिए, तो आप हमेशा याद रखना, अगर सेंटेंस में सक्सीड का मतलब सफल होना से हो तो हम प्रपोजिशन यूज़ करेंगे उसके बाद इन, और यदि सक्सीड का मतलब बाद में हो तो हम उसके बाद कोई भी प्रपोजिशन यूज़ नहीं करेंगे। एग्जाम्पल आपके सामने है ताकि आपको आसानी हो समझने में। He succeeded in getting the prize. देखिए वह प्राइज को प्राप्त करने में सफल हुआ। अब यहाँ सेंटेंस में सक्सीड का मतलब किससे है, सफल होना से है, तो हमने उसके बाद इन प्रपोजिशन का यूज़ किया है। तो I hope आप इस छोटे से कॉन्सेप्ट को बस बड़े ही आसानी से समझ गए होंगे। डिस्कस करें आगे। एंटर इनटू, यदि देखिए एंटर के साथ इनटू प्रपोजिशन हम यूज़ में लेते हैं तो उसका मतलब शामिल होना से होना चाहिए। तो आप हमेशा याद रखना, एंटर इनटू का मतलब क्या होता है, शामिल होना, और एंटर का मतलब यदि सेंटेंस में प्रवेश करना से हो तो हम उसके बाद कोई भी प्रपोजिशन का यूज़ नहीं करेंगे। तो आप हमेशा याद रखना, अगर सेंटेंस में शामिल होना से मतलब हो सेंटेंस का, तो हम एंटर के साथ इनटू प्रपोजिशन यूज़ करेंगे, और यदि उसका मतलब प्रवेश करना से हो तो हम उसके बाद कोई भी प्रपोजिशन का यूज़ नहीं करेंगे। I hope आप इस छोटे से कॉन्सेप्ट को समझ गए होंगे।
डिस्कस करें आगे रूल नंबर 184। देखिए इनटू और इनमें क्या डिफरेंस होता है। देखिए इनटू हम यूज़ करते हैं, एक मिनट, इनटू हम यूज़ करते हैं जब बात की जाए किसकी, मोशन की। क्या हो, मोशन हो, फेज चेंज हो, तो हम यूज़ करेंगे इनटू का। और यदि कोई चीज़ रेस्ट में है, स्टैटिक में है, तो हम उसके लिए इन प्रपोजिशन का यूज़ करेंगे। यानी फेज चेंज अगर नहीं हो रहा, मोशन नहीं हो रहा, अगर कोई चीज़ रेस्ट में है, मोशन नहीं हो रहा, तो हम उसके लिए इन का यूज़ करेंगे। और यदि मोशन हो रहा हो, फेज चेंज हो रहा हो, तो हम इनटू प्रपोजिशन का यूज़ करेंगे। एग्जाम्पल आपके सामने है ताकि आपको आसानी हो समझने में। I came into the room. अब देखिए इनटू यहाँ किसको शो कर रहा है, यानी ये सेंटेंस जो है वो आपको बता रहा है मैं कमरे में आया, यानी मोशन क्या हो रहा है, मोशन हो रहा है, फेज चेंज हो रहा है, तो हमने इनटू का यूज़ किया है। तो I hope आप इस छोटे से कॉन्सेप्ट को समझ गए होंगे। जब मोशन की बात होगी, फेज चेंज की बात होगी, रेस्ट में कोई चीज़ नहीं होगी, मोशन में होगी, तो हम उसके लिए इनटू प्रपोजिशन का यूज़ करेंगे। और यदि कोई चीज़ स्टैटिक है, फेज चेंज नहीं हो रहा, मोशन नहीं हो रहा, तो हम इन प्रपोजिशन का यूज़ करेंगे। डिस्कस करें आगे 185, the whole of proper noun. The whole of के बाद हम किसका यूज़ करेंगे, प्रॉपर नाउन का यूज़ करेंगे। एग्जाम्पल आपके सामने है the whole of India. India क्या एक प्रॉपर नाउन है, तो I hope आप इस छोटे से कॉन्सेप्ट को समझ गए होंगे। द होल ऑफ के बाद हम किसका यूज़ करेंगे, प्रॉपर नाउन का यूज़ करेंगे। इसी में आगे एक और कॉन्सेप्ट है, आप उसको देखिए। द होल, यदि द होल के बाद ऑफ ना हो तो हम कॉमन नाउन का यूज़ करेंगे, वो भी कैसा, सिंगुलर। मैं आपको बताता हूँ कॉमन नाउन क्या होते हैं आसान सी भाषा में। देखिए एप्पल भी एक मोबाइल है, सैमसंग भी एक मोबाइल है, एम आई का भी एक मोबाइल है, तो इन सब में कॉमन चीज़ क्या है, ये सभी क्या है, मोबाइल है। तो मोबाइल क्या हो गया, कॉमन नाउन हो गया। मैं एक और एग्जाम्पल आपके सामने रख रहा हूँ ताकि आपको आसानी हो समझने में। चार दोस्त हैं, चार क्या है, दोस्त हैं, जिनके नाम क्या है, सोनू, मोनू, राम, श्याम। क्या नाम है, सोनू, मोनू, राम, श्याम। तो इन सब में कॉमन चीज़ क्या है, ये चारों के चार क्या है, लड़के हैं, ये चारों क्या है, बॉयज़ हैं। तो इनमें कॉमन चीज़ क्या है कि ये बॉयज़ हैं। तो I hope आप इस छोटे से कॉन्सेप्ट को समझ गए होंगे, कॉमन नाउन क्या होते हैं, उनमें क्या उनकी खासियत होती है। तो मैंने आपको इजीली वे में बता दिया। ये चारों क्या है, लड़के हैं। उससे पहले वाले एग्जाम्पल वो सभी क्या है, मोबाइल हैं। तो ऐसे ही इसका एक एग्जाम्पल मैंने आपके सामने रखा है।
The whole of country. अब देखिए मैंने अभी आपको बताया, अगर आपको कॉमन नाउन दे तो हम उससे पहले ऑफ का यूज़ नहीं करेंगे। कंट्री में आपकी इंडिया भी आती है, पाकिस्तान भी आती है, तो कंट्री मतलब कॉमन है, तो इसलिए हमने द होल के बाद प्रपोजिशन का यूज़ ऑफ का नहीं किया, डायरेक्ट कॉमन नाउन का यूज़ किया है, वो भी कैसा, सिंगुलर। तो आई होप आप इस छोटे से कॉन्सेप्ट को समझ गए होंगे। इसी में एक और आगे कॉन्सेप्ट है, आप उसको भी देखिए। All plus the plus common noun का हम यूज़ करेंगे। एक तो होता है the plus whole plus common noun. अगर हमने द होल का यूज़ नहीं करना, ऑल का यूज़ करना है, तो हम इसको लिखेंगे all plus the plus common noun. तो आप तीनों ही मोस्ट इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है आने वाले एग्जाम्स के लिए। कॉमन एरर में एक बार नहीं कई बार इन पे क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है आने वाले एग्जाम्स के लिए, तो आप इसको देख लीजिए। तो चलिए एक बार जल्दी से रिकैप कर लेते हैं, केवल केवल एक मिनट में मुश्किल से, तब हम एक्सरसाइज लगाएंगे। देखिए फर्स्ट हमने पढ़ा था बिटवीन हम दो के लिए यूज़ करते हैं, और यदि अमंग अमिड के बाद ऑब्जेक्ट कैसा हो, प्लूरल हो, और फर्स्ट लेटर कैसा होना चाहिए, कॉन्सोनेंट होना चाहिए। और बात करें अगर आपका ऑब्जेक्ट प्लूरल है, फर्स्ट लेटर क्या है, वॉवेल है, तो हम अमंगस्ट अमिडिस्ट का यूज़ करेंगे। इसी में आगे एक और कॉन्सेप्ट था, अगर आपका दा प्लस नाउन कैसा दे रखा हो, प्लूरल दे रखा हो, तो हम वहाँ अमिड और अमिडिस्ट का यूज़ नहीं करते। किसका यूज़ करते हैं, अमंग और अमंगस्ट का यूज़ करते हैं। डिस्कस करें आगे। देखिए जब सेंटेंस में सक्सीड का मतलब हो सफल होना, तो हम प्रपोजिशन यूज़ करेंगे इन, और यदि सक्सीड का मतलब हो बाद में, तो हम कोई भी प्रपोजिशन यूज़ नहीं करेंगे। डिस्कस करें आगे। एंटर इनटू, यदि सेंटेंस में मतलब हो शामिल होना, तो हम एंटर के बाद इनटू प्रपोजिशन का यूज़ करेंगे, और यदि सेंटेंस में मतलब हो प्रवेश करना से, तो हम एंटर के बाद कोई भी प्रपोजिशन का यूज़ नहीं करेंगे। डिस्कस करें आगे। इनटू इन, जब बात हो मोशन की, फेस चेंज हो रहा हो, तो हम प्रपोजिशन यूज़ करेंगे इनटू, और यदि स्टैटिक हो, फेस चेंज नहीं हो रहा हो, मोशन नहीं हो रहा हो, तो हम प्रपोजिशन यूज़ करेंगे इन। देखिए the plus whole plus of plus proper noun का हम यूज़ करेंगे। सेकंड क्या है, the plus whole plus common noun का हम यूज़ करेंगे, और थर्ड क्या है, all plus the plus common noun का हम यूज़ करेंगे। आइए डिस्कस करते हैं एक्सरसाइज। फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, Modi succeeded after Manmohan Singh, no error. Video pause करिए और इसका राइट आंसर सोचिए। अब ये क्वेश्चन आपको काफ़ी इजी लग रहा होगा, ये मैं आशा करता हूँ।
तो आई होप सभी ने इसका राइट आंसर लगा लिया होगा। तो आपने बिल्कुल सही लगाया है, ऑप्शन नंबर बी में एरर है। हम यहाँ आफ्टर का यूज़ नहीं करेंगे क्योंकि यहाँ सक्सीड का मतलब किससे हो रहा है, बाद में से हो रहा है। किससे हो रहा है, बाद में से हो रहा है, तो हम इसलिए आफ्टर का यूज़ नहीं करेंगे। तो इसका करेक्ट क्या हो जाएगा, मोदी सक्सीडेड मनमोहन सिंह। तो आई होप आप इस छोटे से कॉन्सेप्ट को समझ गए होंगे। यदि सेंटेंस में सक्सीड का मतलब किससे हो, बाद में से हो, तो हम उसके बाद कोई भी प्रपोजिशन का यूज़ नहीं करते। डिस्कस करें आगे next question. The whole passengers on the boat ask for best facility, no error. Video pause करिए और इसका राइट आंसर सोचिए क्या हो सकता है। वीडियो पॉज करिए। तो आई होप सभी ने इसका राइट आंसर भी लगा लिया होगा। तो आपने बिल्कुल सही लगाया है। हम पैसेंजर में से एस हटा देंगे, पैसेंजर्स में से हम एस हटा देंगे, तो इसका करेक्ट क्या हो जाएगा, the whole passenger on the boat asked for best facility. तो मैंने अभी आपको कॉन्सेप्ट बताया था, जब भी आपको दा प्लस होल दे उसके बाद हम किसका यूज़ करते हैं, कॉमन नाउन का यूज़ करते हैं, वो भी कैसा, सिंगुलर। तो आई होप आप इस छोटे से कॉन्सेप्ट को समझ गए होंगे। डिस्कस करें question number third. The captain along with his team are practicing very hard for the forthcoming matches. Video pause करिए और इसका राइट आंसर सोचिए क्या हो सकता है। ये वाला कॉन्सेप्ट मैंने आपको पुरानी वाली वीडियोस में कराया है, तो सभी से आशा करता हूँ कि इसका राइट आंसर सभी भाई लोग ज़रूर देंगे। देखते हैं आपको पुराने कॉन्सेप्ट अब तक याद रहते हैं या नहीं। तो आई होप सभी ने इसका राइट आंसर लगा लिया होगा। तो आपने बिल्कुल सही सोचा, एकदम आपने करेक्ट आंसर लगाया। हम यहाँ आर का नहीं इसका यूज़ करेंगे, क्योंकि मैंने आपको कॉन्सेप्ट बताया था। क्या बताया था, डब्लू की पावर थ्री। क्या डब्लू की पावर थ्री, इसका मतलब क्या है, विथ, एक हो गया along with, with along with और टुगेदर विद। क्या होता है, विद अलोंग विद और टुगेदर विद। यदि आपको ये सेंटेंस में दिखे तो इससे जो पहला सब्जेक्ट होता है उसी के अकॉर्डिंग हम वर्ब यूज़ करते हैं। अब देखिए यहाँ दे रखा है अलोंग विद, इससे पहला वाला सब्जेक्ट कैसा है, सिंगुलर है। हम बाद वाला नहीं देखेंगे टीम, हम पहला वाला देखेंगे कैप्टन, और कैप्टन क्या है, सिंगुलर है, तो हम आर का नहीं इसका यूज़ करेंगे। तो आई होप आप इस छोटे से कॉन्सेप्ट को आसानी से समझ गए होंगे। डिस्कस करें आगे। A property dealer was shot dead by four unidentified jacket clad man while taking a morning walk in a park. Video pause करिए और इसका राइट आंसर सोचिए क्या हो सकता है। वीडियो पॉज करिए और आराम से सोचिए।
तो आई होप सभी ने इसका राइट आंसर लगा लिया होगा। तो चलते हैं इसके राइट आंसर की तरफ। तो मैं आपको बता दूं, ये जो सेंटेंस है वो आपका पैसिव वॉइस में है। किस में है? पैसिव वॉइस में है। और आपको पता होगा पैसिव वॉइस में हम वॉज के बाद किसका यूज़ करते हैं? वर्ब की थर्ड फॉर्म का। वर्ब की कैसी फॉर्म का? थर्ड फॉर्म का। और थर्ड फॉर्म क्या होती है? शॉर्ट होती है। क्या होती है? शॉर्ट होती है। तो इसका करेक्ट क्या हो जाएगा? A property dealer was shoot नहीं, क्या? शॉर्ट। तो आई होप आप इस छोटे से कॉन्सेप्ट को समझ गए होंगे। हम पैसिव वॉइस में वर्ब की थर्ड फॉर्म का यूज़ करते हैं। डिस्कस करें आगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, scarcely had I finished washing the car then the, then the master came and asked me to clean the floor of the house. Video pause करिए और इसका राइट आंसर सोचिए क्या हो सकता है। और भाई लोग इतनी मेहनत के लिए एक लाइक तो बनता है, तो सभी से रिक्वेस्ट है एक लाइक ज़रूर करिए और अपना एक मिनट कीमती समय निकाल के वीडियो के एक जगह शेयर ज़रूर करिएगा। और जो भाई लोग चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन भी दबा दीजिए। तो आई होप सभी ने इसका राइट आंसर लगा लिया होगा। तो चलते हैं इसके राइट आंसर की तरफ। तो मैंने आपको बताया था हार्डली और स्कार्सली के साथ हम हमेशा किसका यूज़ करते हैं? वैन का यूज़ करते हैं। किसका यूज़ करते हैं? वैन का यूज़ करते हैं, देन का यूज़ नहीं करते। तो इसका करेक्ट क्या हो जाएगा? Scarcely had I finished washing the car when the master came and asked me to clean the floor of the house. तो हम यहाँ से देन हटा देंगे और इसकी प्लेस पर रख देंगे वैन। तो दोस्तों आपकी दो से तीन वीडियो और आएंगी आपकी golden rules की और आपका गोल्डन सीरीज़ ख़त्म हो जाएगा। और आप जिन भाई लोगों ने अभी मेरे मॉक टेस्ट नहीं लगाए हैं आप उन मॉक टेस्ट को ज़रूर लगाइएगा और अपना जो भी स्कोर हो उन मॉक टेस्ट में अपना स्कोर ज़रूर लिखिएगा कमेंट बॉक्स में। काफ़ी इंपॉर्टेंट मॉक टेस्ट की सीरीज़ चल रही थी वो, उसको हम दोबारा से स्टार्ट करेंगे, आप टेंशन मत लीजिए। बस आपके दो से तीन वीडियोस और हम करा दें golden rules का, उसके बाद हम बैक टू बैक आपको मॉक टेस्ट कराएंगे। तो हम आपके साथ हैं, आप टेंशन मत लीजिए। आप बस वीडियो को शेयर करिएगा उन लोगों तक जो Airforce और navy की तैयारी कर रहे हैं। तो मिलते हैं इसके नेक्स्ट पार्ट में। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।